आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे seema haider की, जो चार बच्चे की मां है, और सचिन की, जो ग्रेटर नोएडा के निवासी है। सिर्फ ये seema haider पाँचवीं पास है और फर्राटेदार अंग्रेजी बोलती है। और seema haider से यदि पुलिस प्रशासन के द्वारा कुछ भी पूछा जाता है तो seema haider यहाँ पे बहुत लॉजिकल जवाब देती है, बहुत सोच के जवाब देती है। तो यही जो seema haider का अनोखा अंदाज है, यही उसको जासूस होने का शक के घेरे में ला दिया है। आपको बता दें, seema haider और सचिन का मुलाकात पहली बार जो है 2019 में ही हुआ था। ये दोनों पबजी खेल रहा था उस टाइम। अभी seema haider का जो उम्र मीडिया के द्वारा बताया जा रहा है वो 27 है और सचिन का 23 है। और अभी सचिन जो है वर्तमान में तेरह हज़ार रुपया पे नौकरी कर रहा है और ये पैसा कमा रहा है तेरह हज़ार रुपया महीना। ये ग्रेटर नोएडा में रह रहा है और इसका परिवार भी जो है काफ़ी मिडिल फैमिली से है। तो ऐसे स्थिति में अब जो seema haider और ये सचिन दोनों आपस में प्यार किया है और शादी भी किया है, तो ऐसे स्थिति में अब सचिन के सर पे चार बच्चे को पढ़ाना लिखाना, साथ ही साथ अपना पत्नी को भी मैनेज करना, ये काफ़ी जो है समस्या हो सकता है। और वो सिर्फ तेरह हज़ार रुपया ही महीना कमा रहा है। आपको बता दें कि तेरह मई 2023 को जो है seema haider ने मतलब अवैध तरीका से बॉर्डर क्रॉस किया था। ये, ये पाकिस्तान का कराची की रहने वाली है और पाकिस्तान से अवैध तरीका से जो ये सऊदी अरब गई, सऊदी अरब से नेपाल गई और नेपाल से इंडिया प्रवेश कर गई और ग्रेटर नोएडा चली गई। जिस टाइम ये सऊदी अरब से पाकिस्तान आई हुई थी seema haider, उस टाइम जो है रास्ते से ही सचिन के संपर्क में था, सचिन से बातचीत होते रहता था। और सचिन भी जो है इसको पहली बार नेपाल में ही रिसीव किया था seema haider को। और ये दोनों लोग जो है लगभग पाँच दिन तक नेपाल में रहे थे कहीं होटल में। साथ ही साथ ये लोग शादी उदी किए थे, वहीं से इसका वीडियो भी वायरल हुआ था। और वहाँ से शादी करने के बाद जो है ये सचिन seema haider को अपने घर ले आया, यानी ग्रेटर नोएडा ले आया। और ग्रेटर नोएडा में कुछ दिन रहने के बाद जो है ये लोग 30 जून 2023 को शादी करने के लिए कोर्ट पहुंच गया। यानी कि कोर्ट में ये लोग कोर्ट मैरिज करता ताकि इसके पास जो है शादी का एक लीगल डॉक्यूमेंट हो जाता। तो ये लोग जैसे कोर्ट गया, हालांकि सचिन जो है वो बिल्कुल उतना जो है पढ़ा लिखा नहीं है, तो इसके लिए जो है सचिन को ये पता नहीं था कि जब कोर्ट जाएंगे तो वहाँ वकील हायर करना होगा, डॉक्यूमेंट वगैरह वकील साहब देखेंगे, ये सब उतना नॉलेज उसको नहीं था। लेकिन seema haider जो है ये सब में काफ़ी पारंगत थी। वो दोनों जो कोर्ट शादी करने के लिए गया तो जो वकील साहब के पास गए तो वहाँ पे डॉक्यूमेंट का जो है डिमांड किया गया वकील साहब के द्वारा। तो सचिन भी अपना जो है आधार कार्ड दिया और seema haider जो है ये पाकिस्तान का कोई आइडेंटिटी कार्ड दी थी। तो पाकिस्तान का आइडेंटिटी कार्ड देख के वकील साहब जो है वो चकरा गए, उसको लगा कि कुछ ना कुछ जो है ये मामला गलत है। तो इस आधार पे जो है वकील साहब ने पुलिस को सूचना दे दिया और पुलिस को सूचना देते ही जो है seema haider ये फरार हो गई। फरार होने के बाद जो है हरियाणा चले गई, कुछ दिन फरार चला ये लोग। तो 4 जुलाई 2023 को सीमा सचिन को पुलिस के द्वारा हरियाणा से गिरफ्तार कर लिया गया, ठीक है। और ये लोग 3 दिन यदि जेल में रहा तो नोएडा का एक कोर्ट ने ये लोग को बेल दे दिया, यानी कि ये लोग बेल पे बाहर आ गया। तो बेल इस ग्राउंड पे हुआ कि ये दोनों आपस में प्यार करता था, जिसके कारण लड़की जो है वो बॉर्डर मतलब पार करके ये इंडिया आ गई। अब ये दोनों एक दूसरे से शादी भी कर लिया है और साथ में रहना भी चाहती है। हालांकि नेपाल जो ये seema haider आई हुई थी और सचिन जो यहाँ से रिसीव करने नेपाल गया हुआ था, तो वहाँ ये दोनों मतलब मांग भर के जो भी होता है उसका वीडियो वगैरह वायरल किया था। तो ये सब दिखा दिया कि अब जो है ये दोनों पति पत्नी है, तो इस आधार पर इसे बेल मिल गया। और इसके बाद जो है पुलिस के जांच में ये पता चला कि 4 मोबाइल जो है ये seema haider के पास थी, साथ ही साथ एक मोबाइल में पाकिस्तान का सिम भी लगा हुआ था। तो ये सब चीज़ जो है ये शक के घर मतलब दायरे में ला देता है, ठीक है। साथ ही साथ जो है seema haider के पास से 3 आधार कार्ड बरामद हुआ है और वो आधार कार्ड जो है फर्जी है। एक आधार कार्ड में सीमा को सचिन का पत्नी बताया गया है, वो एडिटेड आधार कार्ड है, यानी कि कोई भी ओरिजिनल आधार कार्ड नहीं है। साथ ही साथ आपको बता दें seema haider का जो भाई है ये पाकिस्तान जो है सेना में भर्ती है, तो इसलिए जो है मतलब ये शक हो रहा है यहाँ का शासन प्रशासन को कि seema haider जो है ये जासूस हो सकती है। seema haider का जो पति है ये लगभग 4 साल से सऊदी अरब में पैसा कमा रहे हैं। ऐसी स्थिति में भी seema haider pakistan छोड़ के यहाँ इंडिया ग्रेटर नोएडा में सचिन के पास आ गया है प्यार के कारण। यानी ये दोनों इतना प्यार में जो है डूबा हुआ था कि वहाँ से जो है पाकिस्तान का कराची छोड़ के यहाँ पे इंडिया आ गई है। साथ ही साथ seema haider जब नेपाल में आई हुई थी तो इस इन्होंने नेपाल का भी एक सिम कार्ड अपना मोबाइल में लगा लिया था और व्हाट्सएप के जरिए पूरा रास्ता आते समय व्हाट्सएप के जरिए सचिन का पूरा संपर्क में था, कहाँ आ रहा है, कहाँ जा रहा है, क्या कर रहा है, ये टोटल जो है ये लोग के से आदान प्रदान होते रहता था। साथ ही साथ मीडिया रिपोर्ट के अनुसार से ये भी बताया गया है कि seema haider जो था इसका मोबाइल में नेटवर्क नहीं रहने के कारण ये दूसरे से हॉटस्पॉट लेके भी व्हाट्सएप से सचिन से बात करते आ रहा था। अब सबसे बड़ा सवाल ये आ रहा है, शक का घेरा में ये सवाल ला रहा है कि seema haider जो सिर्फ 5वीं पास है उसको इतना नॉलेज कैसे आ गया कि फर्जी आधार कार्ड बना लेना या फिर दूसरा का हॉटस्पॉट से व्हाट्सएप कॉल कर देना या फिर 4 बच्चे को लेके इतना लंबा रास्ता होते हुए पाकिस्तान का कराची के बाद जो है सऊदी अरब, सऊदी अरब के बाद जो है नेपाल, नेपाल के बाद इंडिया आना एक महिला होके, ये सब चीज़ जो है काफ़ी जो है ये ये सब चीज़ शक के दायरे में इसलिए ला रहा है क्योंकि एक महिला होके इतना करना ये संभव नहीं लग रहा है। साथ ही साथ यहाँ पे प्रशासन को ये भी शक हो रहा है कि इसको बॉर्डर टपाने में कुछ व्यक्ति का सहयोग होगा और ये जासूस हो सकता है, ऐसा संभावना व्यक्त किया जा रहा है। साथ ही साथ आपको बता दें यूपी का एटीएस जो है ये अभी seema haider इसके अंदर में है और एटीएस के द्वारा पूछताछ किया जा रहा है। आपको बता दें एटीएस का फुल फॉर्म होता है एंटी टेररिस्ट स्क्वाड, ठीक है। ये जो है आतंकवादी गतिविधि को रोकने का कार्य करता है। ये उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट का अपना जो है फोर्स कह सकते हैं। आप जाने होंगे एटीएस एसटीएफ, ठीक है, तो उसी के अंतर्गत ये भी आता है। साथ ही साथ जो एटीएस का मुख्य कार्य जो है वो आतंकवादी गतिविधि को ही रोकना है और आतंकवादी निरोधक का ये जो है एटीएस कार्य करती है। अभी जो है seema haider एटीएस की गिरफ्तारी में है और एटीएस के द्वारा काफ़ी लंबा पूछताछ किया जा रहा है। साथ ही साथ आपको बता दें तो एटीएस के द्वारा ये भी खुलासा किया गया है, seema haider के पास से जो है पासपोर्ट भी बरामद हुआ है, एक फर्जी आधार कार्ड बरामद हुआ है, वीजा भी बरामद हुआ है। ये तमाम प्रकार का जो साक्ष्य उसे बरामद किया गया है। साथ ही साथ एटीएस के द्वारा अभी काफ़ी लंबा पूछताछ चल रहा है। इसका जो भी अपडेट होगा हम आपको देने का प्रयास करेंगे। ये वीडियो काफ़ी वायरल हो रहा था तो हमको लगा कि इस वीडियो के बारे में आप लोग को जानकारी देना चाहिए।